नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धनतेरस पर इसे घर लाएं, छप्पड़फाड़ आएगा पैसा घर में। ये बात सौ प्रतिशत सही है, मैं खुद इसे घर लाता हूँ। दीपावली पर घर ले आए यह एक चीज़, धन की देवी माँ लक्ष्मी करेंगी धन वर्षा, मिट जाएगी वर्षों पुरानी गरीबी, रातों रात चमक जाएगी किस्मत। दोस्तों, दीपों का त्यौहार दीपावली कार्तिक मास के अमावस्या के दिन मनाई जाती है। दीपावली पर धन की देवी माँ लक्ष्मी और विघ्नहर्ता भगवान श्री गणेश जी की पूजा की जाती है। मान्यता है कि दीपावली पर धन की देवी माँ लक्ष्मी जी की पूजा करने से घर में धन धान्य के भंडार भर जाते हैं और विघ्नहर्ता भगवान श्री गणेश जी की पूजा करने से सभी विघ्न बाधाएं दूर हो जाती है। शांति, तरक्की और समृद्धि का वरदान प्राप्त होता है। दीपावली का पर्व दो दिन पहले कार्तिक मास की त्रयोदशी से शुरू हो जाता है। इस दिन धनतेरस का पर्व मनाया जाता है, जिसे धन त्रयोदशी के नाम से भी जाना जाता है। इस साल त्रयोदशी तिथि दो नवंबर को सुबह ग्यारह बजकर इकतीस मिनट पर शुरू होगा। तीन नवंबर की सुबह नौ बजकर दो मिनट तक रहेगी। इसलिए दोस्तों, खरीदारी करने का जो विशेष दिन होगा वो दो नवंबर का होगा। इसलिए धनतेरस का पर्व दो नवंबर को मनाया जाएगा। धनतेरस का पूजन प्रदोष काल में किया जाता है, इसलिए इस बार धनतेरस का पावन पर्व दो नवंबर दिन मंगलवार को मनाया जाएगा। इस साल धनतेरस प्रदोष काल पूजन का शुभ मुहूर्त दो नवंबर की शाम पाँच बजकर पैंतीस मिनट से रात्रि आठ बजकर एक चौदह मिनट तक इस बार धनतेरस पर त्रिपुष्कर योग भी होने जा रहा है, बन रहा है। इस बार का धनतेरस और भी ज़्यादा खास हो गई है। साथ ही इस बार सर्वार्थ सिद्ध योग के साथ ही सात सालों बाद अद्भुत संयोग में धनतेरस आ रहा है। इन अद्भुत संयोग में धनतेरस पर खरीदारी करने से उसका महत्व और भी अधिक बढ़ जाता है। साथ ही गुरु पुष्य नक्षत्र के साथ ही शनि ग्रह की युति भी धनतेरस पर बन रही है, जिससे कि इस बार का धनतेरस और भी खास हो गया है। कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को दीपावली का पर्व मनान-, मनाया जाता है। इस बार यह पर्व चार नवंबर दिन गुरुवार को है। दीपावली पर इस बार कई अद्भुत संयोग भी बन रहे हैं। इस बार दीपावली पर सर्वार्थ सिद्ध योग होने के साथ ही साथ चार ग्रहों की युति भी बन रही है। चार ग्रह एक ही राशि में विराजमान होंगे। इन दुर्लभ योग में मां लक्ष्मी जी का पूजन करने से मां लक्ष्मी जी का असीम कृपा प्राप्त होगी। इस दीपावली पर लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त है।
चार नवंबर की शाम छह बजकर नौ मिनट से रात्रि आठ बजकर बीस मिनट तक। दोस्तों, दीपावली से पहले आने वाले धनतेरस का पर्व का विशेष महत्व होता है। शास्त्रों में, शास्त्रों के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान इसी दिन भगवान धन्वंतरी अपने हाथ में अमृत कलश लेकर समुद्र से बाहर निकले थे। धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरी धन के देवता जी और माँ लक्ष्मी जी की पूजा करने से धन, वैभव और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। धनतेरस का दिन खरीदारी के लिए विशेष होता है, क्योंकि शास्त्रों में बताया गया कि धनतेरस पर जो भी वस्तु खरीदी जा, खरीदी जाती है, उसमें तेरह गुना वृद्धि हो जाती है। मान्यता है कि धनतेरस पर सोना, चांदी और बर्तन खरीदने से बरकत होती है, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं। इस चीज़ को अगर आप धनतेरस पर अपने घर लेकर आते हैं तो इससे आपको माँ लक्ष्मी जी की असीम कृपा प्राप्त होगी। यह वस्तु माँ लक्ष्मी जी को अति प्रिय है और धनतेरस पर माँ लक्ष्मी जी की प्रिय वस्तु को अवश्य ही अपने घर लाएँ। इससे माँ लक्ष्मी जी का आपके घर में प्रवेश होगा। माँ लक्ष्मी जी की कृपा से धन धान्य की भंडार भर जाएँगे। घर में गरीबी और दरिद्रता का नाश हो जाएगा और धन की देवी माँ लक्ष्मी जी की कृपा घर में कभी भी धन बरसेगी और धन की कभी भी कमी नहीं होगी। धार्मिक शास्त्रों में माँ लक्ष्मी जी को अत्यधिक महत्व दिया गया है। वेद और पुराण पुराण उनकी गाथा गाते नहीं थकते। यह संपूर्ण संसार का पालन कर व्यक्ति के कर्मों का निचोड़ धन के रूप में करती हैं। संपूर्ण संसार लक्ष्मी जी के अभाव में अर्थविहीन है। मात्र लक्ष्मी ही अर्थ, काम, सुख और वैभव और संपन्नता प्रदान करती हैं। इन्हीं के कारण भगवान विष्णु अति वैभवशाली हैं। माँ लक्ष्मी जी के विभिन्न स्वरूपों में से माँ लक्ष्मी जी का पद्म स्वरूप सर्वार, सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। पद्मा ही धन की मूल देवी है, जिनका निवास पद्मों व पद्मों वन में होता है। माँ लक्ष्मी सदैव कमल के आसन पर विराजमान रहती हैं। इसी कारण देवी माँ लक्ष्मी जी को महालक्ष्मी विद्या कमला बुलाया जाता है। कमल पुष्प के पाँचों अंगों में देवी लक्ष्मी जी का वास होता है। देवी कमला को कमल का हर एक अंग प्रिय है, लेकिन इन्हें सर्वाधिक प्रिय है कमल का बीज, अर्थात कमल गट्टा। यह बाजार में आसानी से मिल जाएगा आपको। मंत्र जाप के लिए इसकी माला भी बनती है। कमला, कमल गट्टे के शास्त्रों में कमल गट्टे का विशेष महत्व बताया गया है। कमल गट्टा वह वस्तु जो माँ लक्ष्मी जी को सर्वाधिक प्रिय है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जिस जगह पर कमल गट्टा होता है वहाँ पर माँ लक्ष्मी वास करती हैं। इसलिए माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए धनतेरस को माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए कमल गट्टा को दीपावली से पहले धनतेरस को अपने घर अवश्य ही लाएँ। जी हाँ, कमल गट्टे को अपने घर पर लाने से माँ लक्ष्मी जी आपके जीवन में कई प्रकार के उन्नतिदायक कृपा बरसाती हैं। और कमल गट्टे को मंदिर में माँ लक्ष्मी जी के पास रखें। आप कमल गट्टे की 108 दाने की माला भी ला सकते हैं या फिर सिर्फ एक पाँच कमल गट्टा ला सकते हैं। कमल गट्टे का कमल के बीज को कहा जाता है। यह काले रंग का होता है। दीपावली पर एक पाँच सात कमलगट्टे के बीज ले आएँ और उन्हें लाल रंग के धागे में पिरोकर एक माला बना लें और संध्या काल को लक्ष्मी जी के पूजन के दौरान आप माँ लक्ष्मी जी को यह माला पहनाएँ और फिर माँ लक्ष्मी जी का पूजन करें। शास्त्रों में बताया गया है कि इस तरह से माँ लक्ष्मी जी का पूजन करने से माँ लक्ष्मी जी की अतिशीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं। साथ ही साथ दोस्तों बता दें कि धनतेरस के दिन आप मोर का पंख भी लेकर आएँ। मोर का पंख जो माँ लक्ष्मी जी को अति प्रिय है, मोर का पंख लेकर आएँ और वहीं पर पूजा स्थान पर रख दें। बहुत सारी चीज़ें धनतेरस पर घर लाने के विशेष विधान माने जाते हैं, जैसे कि माँ लक्ष्मी जी की तस्वीर लेकर आएँ। माँ लक्ष्मी जी की तस्वीर बैठी मुद्रा में हो, साथ ही भगवान गणेश जी भी साथ में हो, बैठे मुद्रा में हो, दोनों जन की तस्वीर जो लेकर आनी है बाजार से वो आपको बैठी मुद्रा में हो। छप्पड़फाड़ आएगा पैसा, ये बात सौ प्रतिशत सही है कि खूब पैसा बरसता है, क्योंकि इसे मैं खुद घर लाता हूँ। और दोस्तों बता दें कि आप चरण पादुका लेकर आए माता लक्ष्मी जी की, या फिर आप चांदी का सिक्का लेकर आएँ धनतेरस के दिन अपने घर पर, जिसमें भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की तस्वीर बनी होती है। साथ ही इस दिन चाहे तो मोर लेकर आएँ, मोर का पंख आप इस दिन शंख लेकर आएँ, मुरली लेकर आएँ, थोड़ी सी धनिया भी लेकर आ सकते हैं अपने घर, क्योंकि धनिया भी काफ़ी शुभ मानी जाती है। धनिया लेकर आएँ, माँ लक्ष्मी के सामने आप जरूर थोड़ा सा अर्पित कर दीजिए, बाकी आप अपने तिजोरी में थोड़ा सा रख दीजिए और आप बाकी आप चाहे तो पूजा स्थान पर रख दीजिए। इससे आपके घर में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते जाएंगे, बरकत करते जाएंगे। तो धनतेरस पर इन चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ें लेकर आएँ और धन की कृपा, माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बरसेगी और धन की कमी आपके जीवन में कभी नहीं होगी। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर लिखें जय महालक्ष्मी और साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माँ लक्ष्मी।